तो स्वागत है आप सभी का हमारे लुक चैनल 1207 में तो आज जो है कि हम यहां से जा रहे हैं दर्भंगा और दर्भंगा जाने के बाद प्लानिंग करते हैं कि जाना कहा है तो चलिए यहां से चलते हैं पहले दर्भंगा और दर्भंगा से सीक्रेट है जो आपको वहां जाने नीदी और इधर देखिए अन्नू और पीसे उधर अम्रीता ठीक है तो चलिए चलते हैं फिर ठीक है चलते हैं मिलते हैं अगर पोपट हो गयार मेरे साथ रात में चूट गया और अब भी जा रहें वैसे ट्रेंड पकरने देखिए क्या होता है कि दर्भंगा रालवेस्टेसन का मॉर्णी का जो भी है ना मन को मुक्त कर देरे वाला रालवेस्टेसन का भी हुआ है मतलब पूरा सांती माहोल और आनंद भरा माहोल है यहां का आप उसे देख सकते हैं यहां पर जब ट्रेन आने की सूचना हुई तब जान में जाना है जो कि रात का टिकेट जो था वह 40 रुपए का मिला और अभी का टिकट जब एक सो बीस रुपए का चारा आदमी जाना है तो पहले चलते हैं बस स्टेंड और वहां से बताते हैं कि कहां चलना है यह देखिए बाहर का भीव और हम बैक केमरे से दिखाते हैं यहां का भी तो देखिए आ चुके हैं बस में और जैसे तो बोलने दो तीन जगह उतरना पड़ेगा चड़ना पड़ेगा पता नहीं क्या क्या होगा फिर भी बने रही है आप लोग हमारे साथ वीडियो में जनकपूर के लिए तो वाट चलेंगे लिए तो हम लोग बिठा मोड नेपाल बॉर्डर पे पहुंच चुके हैं यहां से वह हमें चलना है मतलब बॉर्डर के उससी तरब चलेंगे उसके बाद वहाँ से ओटो मिल जाएगी जनकपूर के लिए तो हम लोग जनकपूर पूर चलेंगे आपको दिखाते हैं यहां का बोर्ड तो बैक केमरे से दिखाते हैं आपको यह देखिए थैंक्स फर विजिट इंडिया इस तरफ लिखा हुआ है जैसे हम लोग बॉर्डर क्रॉस किये तो यहां पर पैसे चेंज जो करते हैं ना तो वो मेरे पास आगे बोले पैसे चेंज करवा लो तो सिंपल बात क्या कि पैसे चेंज करवा ही लेना चाहिए तो हम लोग एक हजार का चेंज करवाय हैं तो यहां पर देखिए तो यहां पर देखिए कि सामने में सलाव यहां अब यहां से लाइन से आपको सराव का दुकान यहां वहां कहीं भी मिल जाएगा बस बॉडर क्रॉस किजिए और आकर दीजिए यह देखिए फीचे तो चलिए चलते हैं यह सब मजाग मस्ती बहुत हुआ अब बस में बैठते हैं उसके बाद गया भारत आफ यह दो कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो दो कि अब लोग जिस देस्टनेर्सन के लिए घर सा निकले थे ना वहां हम लोग आचुके हैं चलिए हम आप लोग को दिखाते हैं यह देखें पीछे का भीव यह है मता सीता का मंदिर तो बहुत सारा चीज है यहाँ पर आपको बैक के मेरे के भीव सारा चीज दिखाते हैं आप अग्या पता है पता है जिस तलाव के पास हम कड़े हैं इसमें मचली बहुत सारा है और यहां पर पास में मुड़ी का दुकान सब बी है यहां से मोड़ी खड़ी तक और इसमें जालने के दिखाते हैं जग जीवन जी रडी है ना आप दो दो लेते हैं थोरा प्रहाथ जैसे कि आप लोग देख रहे हैं वैसे तो हम लोग अशनान करके दरभंगा से प्रहाई हुए ही थे और यहां पर आने के बाद थोरा भेस दोले जो करके अभी साफ हो चुके हैं कपड़ा भी चंज कर लिए हैं अब यहां से सारा चीज करके और मंदिर की तरफ बढ़ते हैं तो चलिए साथ ही चलते हम लोग मंदिर पर चलिए हो तो आ चुके हैं मंदिर यह देख सकते हैं फीछे मंदिर है और पहले यहां का चारो तरब का व्यू दिखाते हैं आपको उसके बाद चलेंगे यहां पर उपर चलेंगे अंदर भी चलेंगे पहले व्यू देखे यहां मैं आपको चलेंगे यहां झाल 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 तो फूजा करने के लिए फूल उन सारा चीज आ चुका है तो यह देखिए लश्मी जी के लाने के लिए लिए अंदर चलते हैं अंदर तो फियो फगोई तो फैनल इम लोग पूजा करके निकल चुके हैं तर्ट बाहर का वीव दिखाते हैं यहां पर बहुत सारा चीज घूमने वाला है जो हम आपको नहीं घुमाएं अभी तक तो वह तो सारा चीज घुमाएंगे में आपको तरा चीज दिखाएंगे आपको आप हमारे साथ वीडियो में शुरू से अन्तक बने रहे हैं और वीडियो का आनंद ले चलिए आगे चलते हैं वीडियो में का ने के अंग अने उना को अ एधर से जय को टिकरदेजिए पहला ढई टिकरदेजिए आज आइ निको जाना चीज करते हैं यहां पर के चीजट ऑख सबुस्य का किआ और किने गड़ते हैं है जलते है क्यों अभी कुछ दर पहले तो अभी बहुत सबोख सब certains देखने के लिए जितना देखोंगे उतना कम हो। शूटर सब्सक्री हुआ अपर है इस यह है माता सीता का बिवा जैसे जंक से हुआ था यहां पर वही सो रूप है दिखाया गया है किस परकार से हुआ था गोह प्रहुश्यडाम जी और पीछे सीता माता उनका सारा मंदली तो यह रहा चलिए जीवन जी अब तो लगदान लास्ट है यह सारा गेट बंद है इधर भी कुछ-कुछ था पहले वैसे कहात काते हैं लोग यहां पर यह सारा क्लोज है कि अब कि अब कि मन को मोह लेने वाला जगह है लेकिन वाकई नीचे रास्ता है चलिए अभी गुफा के टैप बना हुआ और नीचे रास्ता है चलिए फहले चलते हैं नीचे देखते हैं क्या है कि हड़ जगा फायर अलाम में गारा सारा चीज लगाए मतलब सुरक्षा के मामले में यहां पर बहुत अच्छा तरीके से दिया गया है यह देखिए वह पुराना सारा चीज कि अऑनचे कि भुषा बना हुआ है जगे झाल को भी अगरा तरीके की वहाँ पर लुषा तरीके। पर कि आप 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 कि अपर आप आप अपर अपार बाहर जाने का रास्ता सब्सक्राइब लाइटिंग डेकोरेशन तो बहुत अच्छा मतलब फाड लाम लगा हुआ अंदर सारे जगह पे और बहुत सारे चीज़ अंदर अब बहुत सारा जगह से घूम के बाहर आचुके हैं और यहां पर एक चीज और है घूमने लाइक जगह जो इसके जश्ट पास में पड़ता है तो वहां पर चलेंगे मंदिर से बाहर निकलते हैं पहले उसका दूर्ज जगह पर चलते हैं और आपको भी घूमाते हैं और हम को दिखाते हैं जो जो जगह यहां पर जनकपूर में है कि यह जगह जस्ट मंदिर के बगल में ही है ठीक है तो यहां भी आप आ सकते हैं कि यूटा चपल बाहर ही खुल कि यह माजान की जी जैसे माता जानकी का यहां माता जानकी और प्रभु श्रीराम विराजमान है इसके अंदर लिखा हुआ भी है स्रीराम माजान की जी अधर से लोग खुला तो है चलिए अंदर नहीं जा सकते हैं अंदर में दिखाया गया और इधर दिखे वाओ मस्त सा बगी चाहिए आप है चलेंगे अंदर भी और टिक टॉक्स उट करेंगे वहां पर तो अंदर का माहुल देखिए वैसे कुछ दिखेगा तो सही से नहीं क्योंकि सीशा लगा हुआ है और अंदर जाने का अनुमती त कि तो छान कि जैसे लो के अनुट करें अगर नेपाल आप आए हुए हैं तो एक और जान की मंदर जरूड वीजिट करें और जान की मंदर वीजिट करें बहुत ज्यादा वो रहा सामने जानकी मंदिर और यह जगह यह सामने पढ़ता है मतलब आगे से बढ़के तो एक बार यहां आएं और बहुत ज्यादा मजाएगा वाकई अब मेरे साथ पॉपट हो गया जा रहे थे जूता लाने के लिए मतलब पूजा करने के लिए जूता होता खोल के के खैसे ना जूता छोड के सरा जगह घुम लिए उसके उधर से आ रहे थे अचानक से सामने सेसे वह याड को चूडी वाले भी या आ चुके हैं रूम भी मिल गया तो चलिए पहले हम आपको रूम टूर करवाते हैं यह रहा नेपाल का रेस्टुडेंट यानि रेस्ट करने वाला होटल हम लोगों के लिए ठीक है तो चुके हैं उपर देख सकते हैं अप एसी लगा हुआ है पीछे LCD डिश टीवी और यहां ने हुआ हुआ है तो फाइनल हम घर पहुन चुके हैं और अभी रात के हो रहे है आठ में लेख सकते हैं क्या नीदी नीचे नीदी और अभी घर में देख रहें काम चल रहा है दिपावली का वही साप सफाई वाला सब काम चल रहा है तो घर में कच्रा उच्छा फैला वांदी साप सूफ करके रखा गया इधर वी देखें पूडा जाम परा है अन्नू पिछे और ठ ज्यादा मजा आया वहां कई बहुत ज्यादा मजा आया और मतलब जो चाहिए ना वह बहुत कुछ था वहां ठीक है तो आप लोगों से एक बात कहना चाहूंगा अगर कहीं अगर नेपाल कभी जाएं तो जनकपूर जरूड जाएं बहुत बेस्ट पहले से घूमें वहां वहां पर अगर हमारा वीडियो आपको अच्छा लगा तो प्लीज लाइक कोमेंट सेर एंड चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें धन्यवाद